बावजूद इसके दोनों ही पार्टियों के बागियों की तादाद अभी भी काफ़ी मैदान में है और भाजपा को जो चौदह में उन्नीस में समर्थन मिला, मुझे लगता है कि इस बार दक्षिण हरियाणा में उस ढंग का समर्थन नहीं मिलेगा। तो मुझे ऐसा लगता है किसान, जवान, पहलवान तीनों ही इस समय सत्तारूढ़ दल से नाराज हैं। तो पार्टी को तीसरी बार सत्ता में आने के लिए बहुत
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Prakash TV. दोस्तों, हरियाणा में विधानसभा चुनाव की जो बिसात है वो पूरी तरह से बिछ चुकी है। इस समय मैदान पूरी तरह से तैयार है और खेलने के लिए जो हमारे राजनीतिक खिलाड़ी हैं वो पूरी तरह से तैयार बैठे हैं, क्योंकि अब तक जो नॉमिनेशंस थी, जिन, जिन्होंने नाम वापस लेने थे, उन उम्मीदवारों ने अपने नाम वापस ले लिए हैं। बागी उम्मीदवार जो थे उनको भी रूठने मनाने का जो सिलसिला है लगभग कंप्लीट हो चुका है और अब ये क्लियर है कि कौन से खिलाड़ी जो हैं वो मैदान में हैं और आने वाले समय में आने वाली 8 अक्टूबर को किसके सर सजेगा ताज, ये तो खैर समय ही बताएगा, लेकिन आने वाले समय में क्या होने वाला है विधानसभा चुनाव के दौरान राजनीतिक गलियारों में, इनसे बात करने के लिए हमारे साथ हैं balwant takshak जी, जो हरियाणा की राजनीति में एक पत्रकार के तौर पर जिन्होंने अपना एक लंबा समय बिताया है और हरियाणा के लगभग, अब मैं ये कहूं कि पहले एक या दो मुख्यमंत्री को छोड़कर बाकी सब मुख्यमंत्रियों के साथ राजनीतिक जो सफर है उसको तय किया है पत्रकार के तौर पर। आइए जानते हैं कि इस बार की विधानसभा चुनाव में क्या समीकरण बन सकते हैं। बलवंत जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे Arth Parkash TV पर।
शुक्रिया राजेंद्र जी।
तक्षक जी, अभी अभी आज एक नया प्रकरण हुआ। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा दिया और आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया। इसको आप कैसे देखते हैं? और साथ के साथ दूसरा मेरा सवाल इसके साथ ही है कि हरियाणा की राजनीति पर इसका क्या असर पड़ेगा?
मैं राजेंद्र जी ये कहूँगा आपको कि अरविंद केजरीवाल साहब को गिरफ्तार किया गया, शराब घोटाले में आरोपी बनाया गया उनको, और भारतीय जनता पार्टी की शायद ये सोच रही होगी कि जब वो बाहर निकलेंगे, हरियाणा में प्रचार करेंगे, तो हम उनको बताएंगे ये तो दागी हैं, ये तो आरोपी हैं, ये तो जेल से बाहर आए हैं, जमानत पर बाहर आए।
जी। बिल्कुल ठीक। हम्म।
वो मुद्दा भाजपा उसको भुनाना चाहती थी हरियाणा के चुनाव में, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि केजरीवाल ने उस बात को पलट दिया है।
पलट दिया, बिल्कुल ठीक।
उन्होंने दो दिन में इस्तीफा देने की घोषणा करके मुद्दा छीन लिया उनसे, और उन्होंने आतिशी को जो मुख्यमंत्री बनाया, एक महिला को, वो हरियाणा पर फोकस करेंगे और वो ये भी कहेंगे कि मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देके हमने एक महिला का सम्मान बढ़ाया है।
जी बिल्कुल ठीक। हम्म। बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाएंगे खिलाड़ियों, महिला खिलाड़ियों को न्याय नहीं मिला, किसानों को न्याय नहीं मिला, और एक मिनिस्टर जो भाजपा के थे, जो अब संदीप सिंह, जिन पे आरोप लगे थे एक महिला कोच के साथ छेड़छाड़ के, तो वो क्या है कि भाजपा को बजाय आक्रामक होने के रक्षात्मक होना पड़ेगा।
आरोप लगे थे, हाँ जी। हाँ, पिहोवा से थे वो। वाह।
तो इस इस्तीफे के बाद केजरीवाल साहब अपना पूरा ध्यान विधानसभा चुनाव पर लगाएंगे। उनकी कोशिश रहेगी कि भारत आम आदमी पार्टी को इस बार हरियाणा में खाता खोलने का मौका मिले और कुछ आगे बढ़ने का मौका मिले। अब मतदाता उनकी सुनेंगे, सुनने के बाद करेंगे अपने मन की, लेकिन मैं समझता हूँ केजरीवाल साहब अब फ्री हैं, वो पूरी ताकत के साथ आम आदमी पार्टी को हरियाणा में ऊपर उठाने की कोशिश करेंगे।
भाजपा कहीं ना कहीं जो थी वो सिक्सर मारने के मूड में थी और केजरीवाल ने एक गुगली फेंक दी, बिल्कुल समीकरणों को एकदम से उल्टा कर दिया।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर
तक्षक जी, अभी जो पिछ, पिछले दिनों में भाजपा में बगावत हुई, उसके बाद जैसे ही कांग्रेस की लिस्ट आई कांग्रेस में भी बगावत हुई और दोनों पार्टियों ने जो फिर अपने जो उनके लीडर थे जो उनसे रूट कर गए थे उन सबको बागियों को मनाने की कोशिश की और काफी हद तक वो लोग कामयाब भी हुए।
पर। जी। जी जी।
बागी जो उम्मीदवार हैं वो इन पार्टियों में वापस आए हैं, क्या इन पार्टियों के साथ वो न्याय कर पाएंगे? इसका किस पार्टी को फायदा होगा और किस पार्टी को नुकसान हो सकता है?
देखिए, हरियाणा में विधानसभा चुनाव में हार जीत का अंतर दो हज़ार तीन हज़ार वोट का होता है और ये दो तीन हज़ार वोट ही किसी उम्मीदवार की जीत के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं।
जी। हम्म।
तो ऐसे में अगर बागी खड़ा हो तो पार्टी को नुकसान पहुंचने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं।
जी।
और इस बार जिस ढंग से भारतीय जनता पार्टी में बगावत हुई, कांग्रेस में तो ये कोई नया खेल नहीं है, हमेशा चुनाव के नज़दीक बगावत होती है, लेकिन भाजपा को एक अनुशासित पार्टी माना जाता है और उसमें अगर बगावत हो तो या तो लगता है कि जो बगावत करने वाले हैं उनको लग रहा है कि पार्टी सत्ता में ना आए तो हम अपनी सीट क्यों छोड़ें, हमें अपनी सीट बरकरार रखनी है, बाकी देखी जाएगी।
हम्म। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, अनुशासित पार्टी कहा जाता था। हम्म। कहीं ना कहीं उन्हें अंदेशा है कि पार्टी इस बार सत्ता में नहीं आ सकती।
एक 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 उनको ये भी लगता है कि अगर हम बगावत करके जीतते हैं और पार्टी को बहुमत नहीं मिलता तो हमारा महत्व फिर बढ़ जाएगा। लेकिन दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने बागियों को बनाने की हर संभव प्रयास किए हैं और कामयाबी मिली है।
भरपूर, बिल्कुल बिल्कुल,
उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताऊं कि जो संपत सिंह थे, पूर्व गृह मंत्री, बड़ा चेहरा है, वो नलवा से खड़े हो गए कांग्रेस की टिकट नहीं मिलने पर।
हम्म। जी।
उनको दीपेंद्र हुड्डा साहब ने मनाया, उन्होंने अपना नॉमिनेशन पेपर वापस ले लिया, भले बेमन से लिया, लेकिन वो मैदान से हट गए।
बिल्कुल।
इसी तरह दूसरे उम्मीदवार जो संतोष यादव थी, डिप्टी स्पीकर, वो अटेली से नॉमिनेशन पेपर भर दिया था भाजपा की बागी के तौर पे, और वहां से खड़ी राविंदरजीत सिंह की बेटी आरती राव। तो ये आरती राव के लिए भी एक राहत की बात है कि संतोष यादव का मैदान से हट जाना। दू, दूसरा एक पूर्व संसदीय मुख्य संसदीय सचिव हैं रामकिशन फौजी, वो भवानी खेड़ा से कांग्रेस के बागी उम्मीदवार के तौर पर खड़े हुए, उनको भी पार्टी ने मना लिया, वापस हो गए।
बिल्कुल ठीक है।
एक जो राजीव जैन हैं सोनीपत से, जिनकी पत्नी कविता जैन कैबिनेट मिनिस्टर रही हैं, दो बार चुनाव जीती हैं, उनको टिकट नहीं मिला तो वो भी बागी के तौर पे खड़े हो गए, लेकिन मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी साहब ने आग्रह करके उनको मैदान में बैठा लिया।
जी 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 जी। बिठा
बावजूद इसके दोनों ही पार्टियों के बागियों की तादाद अभी भी काफ़ी मैदान में है। जैसे उदाहरण के तौर पे जो देश की सर्वाधिक धनाढ्य महिला है सावित्री जिंदल, उन्होंने भाजपा से टिकट की मांग की थी, टिकट नहीं मिली, टिकट कमल गुप्ता को सीटिंग एमएलए को मिली, तो वो बागी के तौर पर अभी मैदान में है।
लिया। हम्म। बिल्कुल।
और सावित्री जिंदल भी ये मानती हैं कि किसी भी पार्टी की सरकार बने, मैं चुनाव जीतती हूँ तो मुझे किसी के साथ जाने में कोई ऐतराज़ नहीं है।
हम्म। बिल्कुल ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी को भी कोई ऐतराज़ नहीं है शायद, उनको ये लगता है कि अगर हमें आज़ाद विधायकों की जरूरत पड़ेगी तो सावित्री जिंदल हमें समर्थन देने में उनको कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उनके बेटे नवीन जिंदल भाजपा के सांसद हैं।
भाजपा से
और इसी तरह एक और उम्मीदवार चित्रा सरवारा, जो अम्बाला छावनी से लड़ रही हैं, मतलब उनके पिताजी को तो कांग्रेस ने अम्बाला शहर से टिकट दे दी, जो चार बार जीते हैं, दो बार मिनिस्टर रहे हैं।
हम्म। अम्बाला छावनी से टिकट दे दी। बिल्कुल ठीक है।
चित्रा सरवारा का पिछली बार अनिल विज साहब से मुकाबला था और काफ़ी टफ मुकाबला था।
अनिल जी जी। बिल्कुल ठीक है।
कांग्रेस ने तब भी उनको टिकट नहीं दी थी, वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर लड़ी थी। इस बार उनको ये था कि आम आदमी पार्टी से हम कांग्रेस में गए तो शायद हमको टिकट मिले, लेकिन एक परिवार में दो टिकट नहीं मिल पाई और चित्रा सरवारा आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में, उन्होंने नामांकन वापस नहीं लिया।
बिल्कुल ठीक।
अनिल विज के साथ उनकी फाइट है। तो ऐसे बहुत सारी सीटें हैं जिनमें बड़े चेहरे भले ही ना हों, लेकिन दोनों ही पार्टियों के लिए अभी भी परेशानी का कारण है। और मैं ये मानता हूं कि उनको मनाने की प्रक्रिया जो है आगे भी जारी रहेगी। हो सकता है जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़े, बागी उम्मीदवारों में से पार्टी उम्मीदवारों के पक्ष में मैदान से हटने की घोषणाएं भी हो सकती हैं।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। जैसे आपने अभी सावित्री जिंदल की बात की, चित्रा सरवारा की बात की या बाकी उम्मीदवारों की बात की, जब कोई भी कैंडिडेट या कोई भी जो लीडर है उसको टिकट नहीं मिलती, वो पार्टी से बागी होकर जाता है, तो कहीं ना कहीं जो उसका उसको वोट मिलते हैं वो नुकसान उसी पार्टी को होता है।
बिल्कुल।
मुझे ऐसा लगता है कि उसी पार्टी को, तो इस तरह से जो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं तो उनका इन पार्टियों को नुकसान होगा या नहीं होगा?
हम्म। निश्चित तौर पर नुकसान हो तभी तो मनाने की कोशिशें होती हैं। पार्टी चाहती है कि फोकस मतदाता का जो चुनाव लड़ रहा है उस पार्टी के और जो उसके मुकाबले में जो पार्टी है। देखिए हरियाणा में तो अब मुकाबला कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में सीधी टक्कर है, तिकोनी लड़ाई अभी नहीं बन पाई है और बढ़ने की संभावनाएं भी नहीं है।
सीधी टक्कर है।
ऐसे में भाजपा चाहेगी कि उनका बागी मैदान में अगर नॉमिनेशन पेपर वापस नहीं ले पाया है तो भी वो उसके समर्थन बैठ जाए और कांग्रेस की भी यही कोशिश होगी।
नहीं, अभी आपने कहा कि कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के दरमियान सीधी टक्कर है, त्रिकोणा मुकाबला अभी कहीं बनता नजर नहीं आ रहा है।
नहीं आ रहा।
तो क्षेत्रीय पार्टियां जो रही हैं, इनेलो का किसी समय बहुत बड़ा वजूद रहा है, जजपा चाहे उतना बड़ा वजूद नहीं भी बना पाई, लेकिन पिछले विधानसभा चुनाव में जजपा का बहुत अहम रोल रहा है।
जी जी।
तो जो क्षेत्रीय पार्टी हैं, क्या वो कहीं भी टक्कर देती नजर नहीं आ रही है?
देखिए क्षेत्रीय पार्टियां कौन सी थी? आप अगर शुरू के हरियाणा जब से बना है तब से अगर नज़र डालेंगे तो हरियाणा में एक बड़ी पार्टी होती थी विशाल हरियाणा पार्टी, और पूर्व मुख्यमंत्री राव बीरेंद्र सिंह, जो राव इंद्रजीत सिंह के पिताजी थे, वो हरियाणा के छः महीने तक मुख्यमंत्री रहे।
हम्म। जी। हम्म।
विशाल जब वो कांग्रेस से अलग हुए तो विशाल हरियाणा पार्टी बनाई उन्होंने, और उनकी मैक्सिमम उसके बाद मैं सोचता हूँ शायद अठारह सीटें एक बार उनकी आई थी। उसके बाद सीटें तो आती रही लेकिन उनकी तादाद घटती रही और बाद में उन्होंने अपनी पार्टी को कांग्रेस में मर्ज कर लिया।
जी।
फिर चौधरी देवीलाल कांग्रेस से अलग होकर पार्टी बनाई, उनकी पार्टियों के नाम अलग अलग रहे, कभी वो लोकदल रहा, कभी इंडियन नेशनल लोकदल रहा, कभी जनता पार्टी रही, कभी दलित मजदूर किसान पार्टी रही, कभी समता पार्टी रही, लेकिन चेहरा चौधरी देवीलाल का ही आगे होता था।
हम्म। बिल्कुल ठीक है।
और चौधरी देवीलाल या तो सत्ता में होते थे या अपोजिशन में होते थे, यानी कि पहली दूसरी स्थिति चौधरी देवीलाल की पार्टी की होती थी।
बिल्कुल ठीक है।
लेकिन जब परिवार में विघटन हुआ, अजय चौटाला, दुष्यंत चौटाला जब इंडियन नेशनल लोकदल से निकाले गए तो इन्होंने अपनी जननायक जनता पार्टी का गठन किया।
बिल्कुल ठीक है।
और ये इसको लंबा अरसा नहीं हुआ है पार्टी को, लेकिन पहले ही चुनाव में दस सीटें जीत के भाजपा के साथ समझौता करके वो सत्ता में सहयोगी बनी, डिप्टी चीफ मिनिस्टर की कुर्सी मिली, दो उनके विधायक मंत्री बने, कुछ चेयरमैन बने।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
साढ़े चार साल तक भाजपा के साथ उनका ठीक से तालमेल चला। लेकिन भाजपा को लगा कि अगर हम इनको अलग कर देते हैं अपने से तो हम राष्ट्रीय पार्टी हैं, हमारा वजूद रहेगा, वो पार्टी जो है हो सकता है विधानसभा चुनाव में अच्छी परफॉर्मेंस ना दे पाए, और चूंकि बाहर से लड़ेगी तो जाट मतदाता उनके साथ जाएगा तो कांग्रेस को नुकसान होगा।
हम्म।
ऐसे ही जनता दल, इनेलो इंडियन नेशनल लोकदल है, उसने भी भाजपा का शायद ये मानना रहा होगा कि उसके साथ भी जाट मतदाता चले जाएंगे जो कांग्रेस का नुकसान होगा। और दूसरी तरफ जो अनुसूचित जाति के मतदाताओं को भी उन्होंने दोनों पार्टियों ने जोड़ने के तो लेकिन बावजूद इसके अभी तिकोनी लड़ाई नहीं है।
पार्टी के साथ अलायंस, हाँ, बसपा और समाजवादी पार्टी के साथ।
और चौधरी देवीलाल का एक वजूद था, वो भले ही ज्यादा चुनाव हारे उन्होंने, जीते कम है, चुनाव बहुत लड़े उन्होंने, लेकिन आज भी हरियाणा की राजनीति में सबसे ऊंचा कद है जनाधार के मामले में उनका।
कद बिल्कुल
लेकिन पार्टी जब विघटित हो गई, परिवार में जब फूट पड़ गई, तो उससे दोनों ही पक्ष कमजोर हुए।
बिल्कुल ठीक है। इस बार मुद्दे क्या हो सकते हैं चुनाव में?
देखिए, मुद्दे तो मैं तो पहले भी कह चुका हूँ, फिर कह रहा हूँ, मुद्दे जवान, किसान और पहलवान मुद्दे हैं।
हम्म।
जवान की नौकरी चार साल की रह गई है फौज में। सुबह साढ़े चार बजे बच्चे उठ के सड़कों पर दौड़ते थे ताकि हम अपनी फिटनेस के बलबूते पे फौज में भर्ती हो जाएं।
बिल्कुल ठीक है। फौज में भर्ती हुए,
सरकारी नौकरी की तो कोई गारंटी नहीं थी, लेकिन फिटनेस के आधार पर फौज में जाने की गारंटी थी।
फौज में जाए, बिल्कुल।
अब वो सुबह साढ़े चार बजे आप देखेंगे सड़कें सुनी मिलती हैं, क्योंकि वो नौकरी जो है जोश खत्म हो गया।
वो जोश खत्म हो गया जवानों में।
चार साल के लिए आपने वो कर दिया, ना पेंशन है ना कोई दूसरी सुविधाएं हैं। तो वहाँ दक्षिण हरियाणा जो भाजपा का समर्थक हिस्सा है हरियाणा में, दोनों बार सरकार बनाने में जिनका बड़ा अहम योगदान रहा है, वहाँ भी मायूसी है कि केंद्र सरकार ने क्या फैसला किया मतलब। और भाजपा को जो चौदह में उन्नीस में समर्थन मिला, मुझे लगता है कि इस बार दक्षिण हरियाणा में उस ढंग का समर्थन नहीं मिलेगा।
जी।
तीसरा दूसरा मुद्दा जो है पहलवान का था। तो विनेश फोगाट को आपने देखा होगा दिल्ली की सड़कों पर जंतर मंतर पर पुलिस ने किस तरह से उसको हतोत्साहित किया, परेशान किया गया, लेकिन उसने भी हिम्मत नहीं हारी।
बिल्कुल बिल्कुल, वो एक, हाँ बिल्कुल।
वो जब ओलंपिक में गई तो एक ही दिन में उसने तीन महिला पहलवानों को हरा के साबित कर दिया कि जोश उसमें है और उसको हतोत्साहित नहीं किया जा सकता।
उसमें है। बिल्कुल ठीक है।
भले गोल्ड नहीं मिला उसको, लेकिन हरियाणा के लोगों ने तो उसको गोल्ड दे दिया स्वागत करके।
बिल्कुल ठीक है।
तीसरा किसान का मुद्दा है, सवा साल के आसपास वो दिल्ली के बॉर्डर पर कीलें बिछाई हुई थी, पुलिस की वाटर कैनन की गाड़ियां खड़ी थी, भारी पुलिस का बंदोबस्त था, बड़ी बड़ी दीवारें चुनने की थी, साढ़े सात सौ के आसपास किसानों ने शहादत दी। तो हरियाणा और पंजाब तो किसानों का स्टेट है, यही दोनों स्टेट ऐसे हैं जो देश के लोगों का पेट भरते हैं अन्न उपजा के, और उसी अन्नदाता के साथ अगर ज्यादती होगी तो कोई भी पार्टी मुझे लगता है किसानों को नाराज करके सत्ता में नहीं आ सकती। उदाहरण आप पंजाब में देख सकते हो, बड़े बड़े चेहरे भाजपा में शामिल हुए। हमारे बिट्टू साहब केंद्रीय मंत्री हैं, वो कई बार कई बार चुनाव जीते, कभी हारा नहीं उन्होंने, लेकिन भाजपा में गए और चुनाव हार गए लुधियाना से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जाखड़ साहब हो गए। हम्म, बिल्कुल ठीक है। हार गए, बिल्कुल ठीक है।
ये अलग बात है उनको केंद्र में मंत्री बना दिया क्योंकि वो बैंत सिंह के पोते हैं, एक बड़ा चेहरा है।
बड़ा चेहरा है।
लेकिन बैंत सिंह का परिवार भी था, जाखड़ साहब का परिवार, जाखड़ साहब सुनील जाखड़ खुद थे, नहीं कैप्टन अमरिंदर सिंह और उनकी पत्नी कांग्रेस, मतलब बड़े बड़े चेहरे भाजपा में गए कांग्रेस छोड़ छोड़ के, लेकिन भाजपा को क्या मिला?
हाँ, कैडर कैडर रहे हैं। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
किसानों की नाराजगी के चलते भाजपा लोकसभा की कोई सीट नहीं जीत पाई। तो मुझे ऐसा लगता है किसान, जवान, पहलवान तीनों ही इस समय सत्तारूढ़ दल से नाराज हैं, तो पार्टी को तीसरी बार सत्ता में आने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, जद्दोजहद करनी।
बहुत जद्दोजहद करनी पड़ सकती है। अब फिर से हम आ जाते हैं केजरीवाल के ऊपर कि केजरीवाल जी जो हैं वो 90 की 90 जो, क्योंकि देखिए अगर बात करें कांग्रेस की, वो भी 89 सीट्स पे लड़ रही हैं और भारतीय जनता पार्टी भी 89 सीट्स पे ही चुनाव लड़ रही है, और केजरीवाल जी जो है उनकी पार्टी जो है 90 की 90 सीटों पर उन्होंने अपने प्रत्याशी उतारे हैं।
जी जी। हम्म। जी जी।
दूसरी तरफ उन्होंने महिला मुख्यमंत्री को, महिला को एक मुख्यमंत्री बनाया।
कुर्सी में।
उसके बाद कहीं ना कहीं वैश्य समाज की हमने पिछली एपिसोड में भी बात की थी कि उसकी नाराजगी का भी वो फायदा ले सकते हैं।
जी जी।
तीसरा, किसान जो बैठे थे बॉर्डर पे, तो किसानों को कहीं ना कहीं उन्होंने सपोर्ट किया, उन्होंने पानी भेजा। क्या किसान जो हैं वो केजरीवाल को सपोर्ट कर सकते हैं?
नहीं देखिए ऐसा है कि किसान को ये पता है कि हमें किसे मारना है, उनके निशाने पर कौन है, भाजपा निशाने पर है किसानों की, जीत कौन सकता है? वो मदद की वो उनके दिल में है कि हमारी वहां बॉर्डर पे मदद की गई, लेकिन वो सोचते हैं भाजपा को कौन हरा सकता है। नब्बे सीटों पे उन्होंने उम्मीदवार दिए, कांग्रेस राष्ट्रीय पार्टी है नवासी सीटों पे उम्मीदवार दिए और भिवानी शहर में सीपीआईएम को उन्होंने समर्थन दिया।
हम्म। जी, बिल्कुल बिल्कुल।
इसी तरह भाजपा ने नब्बे सीटों पर उम्मीदवार घोषित किए थे। आखिरी टाइम में जो जांगड़ा थे सिरसा से, उसका नॉमिनेशन वापस हो गया और उन्होंने हलोपा के जो गोपाल कांडा विधायक थे उनको समर्थन दे दिया।
हाँ जी। हाँ जी। जी।
तो दोनों पार्टियां 89 89 सीट पर लड़े। उधर जो इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा और जननायक जनता पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी, उन्होंने सतासी और तिरासी सीटों पर उम्मीदवार दिए, यानी कि नब्बे नब्बे उन्होंने भी नहीं दिए।
जी।
पर लड़ाई जो है, केजरीवाल साहब तो उस पार्टी को मजबूत करने के लिए कुछ सीटें विधानसभा में हासिल करने के लिए लड़ाई लड़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस की लड़ाई एक दूसरे को पीछे छोड़ के सत्ता हासिल करने की है। अब इसमें किसान अपनी क्या भूमिका निभाता है, जवान क्या भूमिका निभाते हैं, पहलवान क्या भूमिका निभाते हैं। और कांग्रेस ने तो आपने देखा इस बार विनेश फोगाट को टिकट भी दिया है, जुलाना सीट से चुनाव लड़ रही हो।
जी, बिल्कुल बिल्कुल, और लोगों का समर्थन भी अच्छा मिल रहा है विनेश फोगाट को।
और उससे पिछली बार भारतीय जनता पार्टी ने भी तीन खिलाड़ियों को टिकट दिया था, बबीता फोगाट हार गई थी, योगेश्वर दत्त भी हार गए थे, सं, संदीप सिंह जीते और जीतने के बाद उन पर किस तरह के आरोप लगे वो आपके सामने।
हाँ। जी। जी। संदीप सिंह जीते थे। हाँ जी। आरोप लगे। तक्षक जी, जब भी चुनाव होते हैं तो कई तरह की बातें उछलती हैं और विपक्ष को हमेशा हमेशा मुद्दे चाहिए होते हैं। अभी पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुड्डा जी ने कुमारी शैलजा के बारे में कहा कि वो हमारी बहन है और कांग्रेस की बड़ी लीडर है और हमारी आपस में कोई नाराजगियां नहीं है, जबकि उनकी जो गुटबंदी रही है वो पिछले दिनों बड़ी उजागर हुई है। तो ऐसा क्या कारण हुआ कि हुड्डा साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहना पड़ा कि वो हमारी बहन है और हमारी उनसे कोई नाराजगी नहीं है और कांग्रेस की बड़ी नेता है, तो इसके पीछे के क्या कारण रहे होंगे?
देखिए, इस तरह की कुछ खबरें छपी थी कि जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया गया कुमारी शैलजा को लेके, और उनके जो समर्थक थे इस मुद्दे पे नाराज थे कि भाई इस तरह की टिप्पणी जायज़ नहीं है।
जी। जी।
लेकिन चुनाव जब होता है तो विरोधी पार्टियां भी किसी न किसी चीज़ को मुद्दा बनाने की कोशिश करती हैं।
मुद्दा बनाने की कोशिश करती हैं, बिल्कुल ठीक।
तो मुद्दा बनाने की कोशिश करें, इससे पहले हुड्डा साहब ने कहा कि जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करने वाला कांग्रेसी नहीं हो सकता, और अगर कोई ऐसा ऐसा किसी ने किया है तो उसके लिए पार्टी में कोई जगह नहीं है। तीसरी बात उन्होंने कहा वो हमारी बहन है, राजनीति में प्रतिष्ठित उनकी एक प्रतिष्ठा है और वो सम्मानित नेता है।
बिल्कुल।
तो उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ हुआ नहीं, फिर भी इसके पीछे कोई गहरी साजिश होगी जो बांटने की कोशिश की जा रही है कांग्रेस को, मतलब एक तरह से उसके खिलाफ मुद्दा बनाने की कोशिश की है।
जी।
तो उन्होंने खुद आगे बढ़ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बारे में सफाई दी है। तो बाकी अब आगे उसमें कोई क्या किस तरह की बातें होंगी, दलित समाज हुड्डा साहब की इस बात के बाद सहमत होता है नहीं, या दूसरी पार्टियां उस मुद्दे को कितना उछाल पाती हैं, अशोक तंवर साहब उसको कितनी कितना आगे ले जाते हैं, ये ये देखने की बात है।
जी। उछाल पाती हैं, हवा दे पाते हैं, बिल्कुल ठीक है।
जी
खैर तक्षक जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया जनाब।
सो दोस्तों, जो भी होगा वो सब भविष्य के गर्भ में है और मतदाताओं के हाथ में है। सो दोस्तों, आगे विधानसभा चुनाव में किस तरह के प्रकरण बनते हैं, किस तरह की गतिविधियां होती हैं और किस तरह के समीकरण बनते हैं, ये सब देखने के लिए आप देखते रहें Arth Prakash TV.